नमस्कार दोस्तों, credit card loan credit score channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, फर्स्ट टाइम देख रहे हैं चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिले और आपकी loan credit card credit score से रिलेटेड जो समस्या है वो सॉल्व हो जाए। देखिए, इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों Student Loan या education loan, इस सब सब यदि आप लेना चाहते हैं तो सबसे पहले बैंक क्या देखती है। बैंक के पास बहुत सारे पैरामीटर हैं, बहुत कुछ देखती है, लेकिन बहुत कुछ में से सबसे पहले और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्या देखती है, मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ ऐसा क्या है जो बैंक सबसे पहले देखती है। ठीक है, यदि आप माता पिता हैं, मदर हैं या फादर हैं या गार्जियन हैं या स्टूडेंट हैं, तो वीडियो को देखिए ध्यान से और फिर समझिए, और फिर जहां लगता है इस चीज़ को दुरुस्त करने की रिक्वायरमेंट है तो आप उसको पहले दुरुस्त ही कर लीजिए, भविष्य के लिए दुरुस्त करके रखिए, रेडी करके रखिए, ताकि आपका जो बच्चे हैं या बच्ची हैं उसको एजुकेशन की रिक्वायरमेंट के लिए लोन की रिक्वायरमेंट होती है तो आपको उस टाइम पर दिक्कतों का सामना करने की ज़रूरत नहीं पड़े। ठीक है, आपको उस टाइम दिक्कत नहीं हो। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट देख लीजिए, कोई नहीं बताएगा ये सारी चीज़ें, लेकिन जो सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो देखेंगे। लेकिन वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा यदि हम सारी पॉइंट पर बात करेंगे तो, लेकिन शॉर्ट में बात करेंगे और उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, कैसे सही कर सकते हैं उस पर बात करें। यदि आप किसान हैं, देखिए ज़्यादातर लोग पढ़ाना चाहते हैं बच्चों को, हर कोई पढ़ाना चाहता है, लेकिन पैसे के अभाव में लोग नहीं पढ़ा पाते, हायर एजुकेशन नहीं दिला पाते हैं, क्योंकि उनको उतनी सारी जानकारी नहीं होती है जो लोन के लिए Apply तो कर देते हैं, लोन रिजेक्ट हो जाता है, नहीं मिलता। लेकिन देखिए वो जो ज़रूरत है उसको देखिएगा, उसको सही कीजिएगा। देखिए सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों education loan के बारे में, student loan के बारे में आपको पता ही है। ठीक है, जो आप बैंक सबसे पहले देखती है उसके ऊपर बात करें। देखिए दोस्तों, लोन शब्द जहाँ भी आता है ना, बैंक वहाँ पर सबसे पहले बैंक के पास क्या करते हैं आप, आपको मान लीजिए आपने ट्वेल्थ कर लिया है, ठीक है, ठीक है, ट्वेल्थ कर ली है या ग्रेजुएशन करने के लिए या कोई हायर एजुकेशन के लिए, के लिए चाहिए, बैंक के पास क्या करते हैं आप दोस्तों, तो education loan, ध्यान से सुनते जाइएगा, education loan के लिए आप Apply करते हैं। जब Apply करते हैं तो education loan में तो आपको पता ही है, एक होता है दोस्तों स्टूडेंट जो हायर एजुकेशन जो पढ़ाई करता है और वो भी उसमें एप्लीकेंट होता है, और दूसरा होता है उसका मदर होता है या फादर होता है या गार्जियन होता है। ठीक है ना, मदर फादर या गार्जियन, यानी दो लोग हो गया इसमें, एक तो गार्जियन हो गया, मदर या फादर, इन तीनों में से कोई एक, और एक स्टूडेंट। ठीक है, स्टूडेंट की होता क्या है, स्टूडेंट का एज 18 प्लस भी हो सकता है या उनसे नीचे भी हो सकता है। ठीक है, नीचे होगा तो माइनर होगा और ऊपर होगा तो बैंक करेगी क्या, सबसे पहले देखिए जो मेजर, ज़्यादातर केस में माइनर ही होता है और मेजर भी होता है, 18 से ऊपर भी होता है। देखिए सबसे पहले, यानी यदि आप मदर या फादर हैं या आपका स्टूडेंट के साथ में को बोरोवर आपको bank बनाएगी, ठीक है। तो bank करेगी क्या, सबसे पहले जो भी पेरेंट्स है, मदर फादर या गार्जियन है, उनमें से जो एप्लीकेंट है उसका bank CIBIL CIBIL C I CIBIL score या सिबिल रिपोर्ट सिबिल रिपोर्ट निकालती है, ठीक है। सिबिल रिपोर्ट निकालेगी, स्टूडेंट का भी चेक कर सकती है bank, ठीक है। तो यदि मान लीजिए bank इन जितने भी रिक्वायरमेंट है उन सब में से पहला और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है दोस्तों credit score की, credit score या सिबिल स्कोर, ठीक है, bank जो देखती है। अब यदि मान लीजिए किसान लोग हैं, जो लोग गांव में रह या जिसको जानकारी नहीं है, ठीक है, बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, हायर एजुकेशन दिलाना चाहते हैं, पढ़ाई पढ़ाई लिखाई करा के उसको बड़े ओहदे पे जॉब जॉब करने का सोच रहे हैं बाहर, ठीक है, तो सबसे पहले सिबिल स्कोर देखती है। यदि bank सबसे पहले CIBIL score, first impression is the last impression, आपको पता है ना, ठीक है। यदि bank आप आपकी सिबिल स्कोर देखती है और सिबिल स्कोर आपका कोई कुछ है ही नहीं, मतलब कभी आपने कोई क्रेडिट फैसिलिटी आपने bank से लिया ही नहीं है, कोई लोन या क्रेडिट कार्ड नहीं चल रहा है, तो रिजेक्ट भी कर सकती है, ठीक है, और रिजेक्ट भी कर सकती है। तो यदि आप अपनी सिबिल स्कोर को दुरुस्त कर लें तो होगा ना बेहतरीन। और आपको पता है जो आपको आपको आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन आपसे बेहतर किसी को भी नहीं पता, आपकी फाइनेंशियल स्थिति के बारे में, आपकी आर्थिक स्थिति के बारे में, ठीक है, आपसे बेहतर किसी को भी नहीं पता, सिर्फ आप ही जान सकते हैं और आपका परिवार वाले ही जान सकता है। तो इसीलिए इस चीज़ को ध्यान से देखिएगा। अब कैसे बनेगा जिसका सिबिल स्कोर नहीं है, यदि आपका सिबिल स्कोर है ही नहीं, पहले कोई फैसिलिटी नहीं लिया, क्रेडिट फैसिलिटी bank से लोन या क्रेडिट कार्ड, तो आपका सिबिल क्या होगा, नो हिस्ट्री होगा, एन एच या जीरो भी हो सकता है, ठीक है, नहीं होगा। अब कैसे बनेगा इसके लिए ध्यान सुनिएगा। जिस किसी भी सेविंग अकाउंट, तो सभी bank में सभी का होगा ही होगा सेविंग अकाउंट, ठीक है, सेविंग अकाउंट। तो जिस किसी भी bank में आपका सेविंग अकाउंट है, bank में क्या है आपका, किसी भी bank में सेविंग अकाउंट है, तो bank में आप बीस हज़ार रुपये का या पच्चीस हज़ार रुपये का, ठीक है, या तीस हज़ार रुपये का, जितने का भी हो, आप क्या कीजिए, एक फिक्स्ड डिपॉजिट करवा लीजिए। ध्यान से सुनिएगा, क्या कर लीजिए, एक फिक्स्ड, शॉर्ट में लिखते हैं यार, फिक्स्ड डिपॉजिट करा लीजिए, ठीक है, फिक्स्ड डिपॉजिट करा लीजिए। फिक्स्ड डिपॉजिट पर होगा क्या, ध्यान से सुनते जाइएगा। जब आप bank में जितने भी अमाउंट का एफडी करेंगे, ठीक है, एफडी करेंगे तो उस पर आप एफडी करेंगे तो इस पर आपको क्या मिलेगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी मिलेगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी मिलेगा, ब्याज भी मिलेगा ना। अब इस एफडी पर आप क्या कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, ठीक है, क्रेडिट कार्ड इशू करवा लीजिए बैंक से। इससे क्या होगा दोस्तों, जो एक तो एक तरफ से आप इंटरेस्ट भी ले रहे हैं और क्रेडिट कार्ड भी बैंक आपको दे देगी इस एफडी पे। जितना भी एफडी का अमाउंट होगा उसका 80 टू 90 परसेंट आपको दे देगी, ठीक है। इस क्रेडिट, ध्यान से सुनिएगा, ये क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड नहीं है। जैसे ही क्रेडिट कार्ड वर्ड आ गया ना, और यदि क्रेडिट कार्ड आपके पास है तो आपको सतर्क हो जाने की ज़रूरत है, आंख बंद करके बिल्कुल भी नहीं चलना है, ठीक है। क्रेडिट कार्ड ले लीजिए और क्रेडिट कार्ड को आप एक महीने, दो महीने, तीन महीने, पाँच महीने यदि आपको चलाने के लिए आ गया, सही से यूज करने के लिए आ गया, तो आप चला चलाइए, उसको टाइमली पेमेंट कीजिए। यदि आपको लगता है जो आप एक लापरवाह आदमी हैं, आपसे क्रेडिट कार्ड नहीं संभलेगा, तो आप दो तीन महीना, एक दो तीन महीना चलाइए और उसको टाइम से जितना भी यूज करते हैं, क्रेडिट कार्ड से कभी भी एटीएम कार्ड से, एटीएम से पैसा नहीं निकालना है। इसको जैसे मान लो रिचार्ज हो गया, कुछ शॉपिंग कर लिए, कहीं मार्केट गए कुछ खरीदने के लिए, क्रेडिट कार्ड से स्वाइप कर लिए, क्रेडिट कार्ड से यूज कर से पेमेंट कर दिए, ठीक है। तो क्रेडिट कार्ड को को यूज कीजिए और यदि लगता है जो आप नहीं संभाल पाएंगे इसको, तो फिर कुछ महीने के बाद उसको क्या कर सकते हैं, आप क्लोज कर सकते हैं और आपका एफडी भी चलेगा और आपको इंटरेस्ट भी एफडी पे मिलेगा। और क्रेडिट कार्ड जब आप यूज करेंगे एक, एक महीना मिनिमम, एक महीना दो महीना भी, एक बिल भी जनरेट हो गया, तो आपका इनसे क्या होगा, जो सिबिल स्कोर है या क्रेडिट स्कोर है वो आपका जनरेट हो जाएगा। वो क्या होगा, जनरेट हो जाएगा। चलिए मोबाइल में ऐसे ही लिखाता है इसलिए ऐसे ही लिखिए, इस बात समझते जाइए, जनरेट हो जाएगा मोबाइल में, सॉरी सिबिल स्कोर जब जनरेट हो जाएगा तो आपका जो फर्स्ट टाइम जो सिबिल स्कोर जनरेट होगा दोस्तों वो होगा 800 प्लस ही होगा आपका सिबिल स्कोर, क्योंकि ये सिक्योर्ड क्रेडिट कार्ड है, इसमें कोई सिक्योर्ड क्रेडिट कार्ड है और आपने फर्स्ट टाइम लिया हुआ है क्रेडिट कार्ड, तो आपका सिबिल स्कोर 800 प्लस ही होगा, ठीक है। तो अब यहाँ से आपका जो क्रेडिट का जो जर्नी है, लोन का, क्रेडिट कार्ड का जो लाइफ है स्टार्ट होता है क्रेडिट, ठीक है ना। तो अब ध्यान से सुनिएगा यहाँ से, अब बैंक से क्या होगा, ये स्कोर जैसे ही सिबिल स्कोर जनरेट होगा, बैंक आपको तरह तरह का ऑफर देना स्टार्ट कर देगी। दो महीने, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने, छः महीने के आसपास ही, दो तीन महीने के आसपास ही बैंक आपको तरह तरह का ऑफर देगी। तो अब देखिए, जैसे ही कि इस जब बैंक से आपको ऑफर आना स्टार्ट हो जाए तो एफडी को आप कंटिन्यू कीजिए। यदि आपके पास पैसे पैसा है तो आप कंटिन्यू कीजिए, इसको कंटिन्यू कीजिए, नहीं है तो एफडी को आप क्लोज करके, लेकिन क्लोज करके उसको अकाउंट में क्रेडिट ले लीजिए। क्रेडिट कार्ड को क्लोज कर दीजिए, जो क्रेडिट कार्ड है एफडी के अगेंस्ट जो क्रेडिट कार्ड है उसको आप क्या कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं। जब बैंक आपको प्री अप्रूव्ड क्रेडिट कार्ड का ऑफर दे, प्री अप्रूव्ड क्रेडिट कार्ड का, तो आप लेना चाहें ले सकते हैं, नहीं लेना चाहें नहीं ले सकते। लेकिन मकसद ये है आपको ये करने का, जो आपका सिबिल स्कोर जनरेट हो गया। सिबिल स्कोर क्या हो गया, जनरेट हो गया। जब सिबिल स्कोर या क्रेडिट स्कोर जनरेट हो गया तो हमारा काम तो अभी फ़िलहाल पहला और इम्पोर्टेंट स्टेप यही है, जो आपका सिबिल स्कोर जनरेट हो गया तो अब आपको बैंक से हर फैसिलिटी के लिए, क्रेडिट फैसिलिटी के लिए आप पहला स्टेप और इम्पोर्टेंट स्टेप आप क्रॉस कर चुके हैं, आप पास कर चुके हैं, ठीक है। तो अब जब आपका स्टूडेंट है, आपका बच, बच्चा है या बच्ची है, बेटा है, बेटी है, कुछ भी है, ठीक है, तो अब जब आप education loan के लिए बैंक में Apply किए हैं या Apply कर रहे हैं या Apply करेंगे, तो बैंक देखेगी आप, आपका हिस्ट्री देखेगी, रिपेमेंट हिस्ट्री। तो आपने तो पहले क्रेडिट कार्ड ले रखा है, तो इसका मतलब क्या है, जो बैंक के नज़र में आप रुक जाएंगे, रुक जाएंगे मतलब बैंक आपके एप्लीकेशन को एनालाइज, आगे प्रोसेस कर देगी, कर सकती है, ठीक है। और हंड्रेड परसेंट यकीन मान के चलिए आपको लोन बैंक का जो पॉलिसी होगा, कुछ अमाउंट चार लाख तक नो मार्जिन है, नो कोलेट्रल है, फिर उससे ऊपर पे है, उसके अकॉर्डिंग बैंक आपको वो आगे की बात है। लेकिन पहला जो स्टेप है यहाँ आप पास कर देंगे, आपका सिविल स्कोर जनरेट हो जाएगा, हो जाएगा तो आपको लोन हंड्रेड परसेंट यकीन मान के चलिए मिल ही जाएगा education loan, यदि आप अच्छे एजुकेशन इंस्टीट्यूट में, जो स्कूल या कॉलेज यूनिवर्सिटी में आप पढ़ना चाहते हैं तो, ठीक है, आपका बच्चा को पढ़ाना चाहते हैं अपने बच्चों को। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। बहुत बहुत वीडियो को शेयर कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। यदि आपको इसकी जानकारी नहीं है ना, बहुत से लोगों को नहीं है, वीडियो को शेयर कर लीजिएगा। और सबसे पहले एफ डी, एफ डी क्या होता है, जो आपका पैसा सुरक्षित रहता है, ठीक है। लोगों को जानकारी नहीं है तो कंफ्यूज रहते हैं। पैसा सुरक्षित रहता है, क्रेडिट कार्ड भी मिल गया, एफडी भी आपका हो गया, इस पर इंटरेस्ट भी मिल गया, क्रेडिट कार्ड की वजह से आपका सिबिल स्कोर भी जनरेट हो गया। जब सिबिल सब कुछ हो ही गया, ये सिर्फ एक एफडी और यहाँ पर सबसे बड़ी बात क्या है, आपका, आपका पैसा आपके हाथ में फिर वापस आ गया, यानी आप सांप भी मर गया, लाठी भी बच गई और बहुत सारा फ़ायदा भी हो गया, ठीक है। और यदि आपके बच्चों को अच्छा एजुकेशन मिल जाए, अच्छे कॉलेज में दाखिला हो जाए, अच्छे यूनिवर्सिटी में दाखिला हो जाए, पढ़ लिख के वहाँ से कुछ ना कुछ तो नौकरी तो कर ही लेगा, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं जो आपको जानना चाहिए, जानना ज़रूरी है, और बाकी चीज़ बाद में आती है, ठीक है ना। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो देखते रहिएगा और इस वीडियो को शेयर कर लीजिएगा ताकि बहुत से लोगों को जान, बाकी चीज़ बाद में आती है। सबसे पहले बैंक यही देखती है पेरेंट्स का, पेरेंट्स का, फिर या तो माता पिता हैं या अभिभावक हैं, गार्जियन हैं, ये ज़रूर देखती है बैंक दोनों का, ठीक है ना। इसी के साथ वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। यदि माइनर है तो माइनर के केस में आपको पेरेंट्स या गार्जियन या मदर फादर का ही देखेगा, जो को अप्लीकेंट है उसका सिबिल स्कोर। यदि बच्चा, यदि आपके स्टूडेंट का या फिर आपका जो आपका जो सन है या डॉटर है, जो को बोरोवर है जो स्टूडेंट, उसका भी देखते हैं, दोनों का जनरेट होगा फिर तो हो ही जाएगा। तो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के बारे में भी आगे बात करेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो बहुत लंबा होता जा रहा है क्योंकि ये टॉपिक अपने आप में छोटा मोटा टॉपिक नहीं, बहुत बड़ा टॉपिक है। इस पर जब स्टार्ट होता है तो बहुत कुछ बातें अधूरी रह जाती है, लेकिन फिर भी क्या किया जाए, जो इम्पोर्टेंट है वो हम बताएं आपको। Thank you.